दो पड़ोसी जब भिड़ते हैं तो दुनिया देखती ही देखती है। आज दो पड़ोसियों की भिड़ंत है India vs Bangladesh, जहां पर अगर आप हेड टू हेड रिकॉर्ड्स को देखें तो 31-8 का है। 31 टाइम हम जीते हैं, 8 बार बांग्लादेश जीती है, लेकिन रिसेंटली 4 में से 3 बार उन्होंने जीत हासिल की है। वर्ल्ड कप में 3-1 का रिकॉर्ड है। तो ये जो इतिहास है इसको उठा के साइड में रखते हैं। कप्तान रोहित शर्मा से पूछते हैं किस बात की जल्दबाजी है भाई। पुणे जाते हुए उन्होंने अपनी लंबरगिनी 200 प्लस की रफ्तार से दौड़ाई, इसलिए उनका ओवर स्पीडिंग का चालान कट गया है। लेकिन जिस तरीके से रोहित शर्मा बैटिंग करते हैं वहां पर ओवर स्पीडिंग पे कोई चालान नहीं है। आज वो रूप देखने को मिले, ये उम्मीद है। और रोहित भाई से बस ये कहना है कि बहुत इंपॉर्टेंट वो प्लेयर हैं, टीम की बस पे ट्रैवल करें, ये टूर्नामेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी सेहत उनकी सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मूविंग ऑन, मैच पे आते हैं जहां पर बांग्लादेश के साथ मुकाबला है। और बांग्लादेश के साथ मुकाबला जो है ना वो हमेशा कड़ी चुनौती है। India vs Pakistan को जब हम रेट करते हैं, मुझे ऐसा लगता है India vs Bangladesh को हम थोड़ा अंडररेटेड मानते हैं, लेकिन बांग्लादेश बहुत अच्छी टीम है। तस्कीन की बात करें, शांतो की बात करें, आप मेहंदी हसन मिराज की बात करें, शाकिब अल हसन की बात करें, कमाल के प्लेयर्स हैं उनके पास। शाकिब की सेहत, क्या वो 100% फिट हैं, ये बांग्लादेश के लिए सवाल है। लेकिन इंडिया के लिए देखें तो जवाब ही जवाब है। जिस तरीके से shubhmangill, रोहित शर्मा की ओपनिंग पेयर है, उसके बाद द लेजेंडरी viratkohli है, ये टीम को बहुत स्ट्रेंथ दे रही है। जो इंडिया की बॉलिंग है, सिराज की बात करें, bumrah की बात करें, कमाल है। और उसके बाद आके फंसाते हैं जिस तरीके से वो कुलदीप यादव की फिरकी, क्या इसका जवाब ढूंढ पाएंगे बांग्लादेश के बैटर, क्योंकि वो स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं। तो कांटे का मुकाबला होने वाला है। उसके अलावा रोहित शर्मा इस वक्त वर्ल्ड कप के किसी भी एडिशन को मिला लें तो सबसे ज्यादा सेंचुरी बनाने वाले प्लेयर हैं। 7 सेंचुरीज उनके नाम हैं और 2 आई हैं बांग्लादेश के खिलाफ। हमारे चैंपियन viratkohli को भी बांग्लादेश के खिलाफ खेलना बहुत पसंद है। तो बांग्लादेश के खिलाफ आज खेलते हुए अपने उसी रिदम को दिखाते हुए इंडिया डेफिनेटली जीत हासिल करेगी, मुझे ऐसा लगता है। वंस अगेन की प्लेयर में आप रख सकते हैं इस तरफ जसप्रीत bumrah को, उस तरफ आप रख सकते हैं रोहित शर्मा को। और अगर बात करें हम बांग्लादेश की तरफ से, मैं हमेशा कहता हूं शाकिब अल हसन एक कैरिज्मेटिक प्लेयर है। बैटिंग से, बॉलिंग से वो कुछ न कुछ मैच में अपना कमिटमेंट ऐसा देते हैं कि मैच में ट्विस्ट भी आता है, टर्न भी आता है। तो उन पे नज़र रखिएगा, अगर वो 100% फिट है तो वो इंडिया के लिए बड़ी चुनौती खड़ी करेंगे। कुल मिलाकर दो पड़ोसियों की लड़ाई है, दुनिया देखेगी। वी आर सुपर एक्साइटेड। मुझे ऐसा लगता है कि टॉप की पोजीशन पे एक बार फिर इंडिया जाना चाहेगी और इस बार टॉप की पोजीशन पे जाने के लिए टॉप क्लास क्रिकेट खेलने के अलावा मार्जिन भी बड़ी चाहिए, क्योंकि न्यूजीलैंड ने कल जो अफगानिस्तान पे 149 रन की जीत हासिल की है, उनका नेट रन रेट बहुत ऊपर चला गया है, बहुत बेहतर हो गया है। तो बेहतर को क्रॉस करने के लिए हमें बेहतरीन खेलना पड़ेगा and I am sure team India खेलेगी। आपको क्या लगता है?